नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग INDIAN POLITY का क्लास डिस्कस कर रहे थे SSC JE और CHSL exam के लिए। तो अभी तक देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए INDIAN POLITY का, तो हमने जो है इसका ऑलरेडी प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग सारे वीडियो को देख सकते हैं। और इसके साथ साथ में हमने Pdf भी जो है INDIAN POLITY का पूरा कंप्लीट हमने प्रोवाइड कर दिया है, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा। और इसके पहले भी जो सब्जेक्ट्स हमने ऑलरेडी फिनिश करा दिए हैं आपके, जैसे कि आपका CHEMISTRY का हो गया, GEOGRAPHY का, BIOLOGY का और ECONOMICS का, तो इनका भी हमने जो है Pdf प्रोवाइड कर दिया है। तो सभी का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा और वीडियो भी हमने इनका बनाया हुआ है, तो उसका ही प्लेलिस्ट का लिंक जो है आपको मिल जाएगा। तो आप लोग देखते रहिए। अभी पैरेलल में आपका पॉलिटी का और Physics का क्लास चल रहा है, तो इसको भी जो है हम लोग बहुत ही जल्द इसको फिनिश कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो पिछले क्लास में हमने जो है गवर्नर्स के पावर और फंक्शंस के बारे में हमने स्टडी किया था। तो आज जो है हम लोग state legislature के बारे में स्टडी करेंगे हम लोग। तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये पार्ट सिक्स में जो कि आर्टिकल नंबर 168 से लेके 212 जो आर्टिकल है, तो इसमें मेंशन किया गया है कि जो state legislature है तो उनके जैसे ऑर्गेनाइजेशन कैसा होना चाहिए, कंपोजिशन क्या होना चाहिए, उसका ड्यूरेशन कितना का होना चाहिए, या फिर जो है प्रोसीजर्स क्या होने चाहिए, प्रिविलेजेस क्या या पावर्स क्या होते हैं। तो ये सारे जितने भी चीज़ें state legislature के, तो ये जो है पार्ट सिक्स में जो कि आर्टिकल 168 से लेके 212, तो ये इनके बीच में मेंशन किया गया हुआ है। अब देखिए जो state legislature होती है, देखिए state legislature कहने का मतलब यहाँ पे है कि जो हाउस होते हैं, legislative assembly, वो जैसे हर एक स्टेट में एक होती है, और legislative council तो ये जो है मात्र छः स्टेट में अभी प्रेजेंट कंडीशन में है, क्योंकि देखिए हर एक स्टेट में दो हाउस नहीं होते हैं। ये डिपेंड करता है कि उस स्टेट ने क्रिएट किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है। जिस तरीके से पार्लियामेंट के अंदर में दो हाउस होती है, यूनियन एग्जीक्यूटिव के अंदर में एक अपर हाउस और एक लोअर हाउस होती है, लोकसभा और राज्यसभा। तो उस तरीके से देखिए जो state legislature जो होती है, तो उनके पास भी जो है किन्हीं स्टेट में दो हाउस होते हैं उनके अंदर में भी, और सभी स्टेट में एक हाउस तो होते ही है। जैसे legislative assembly की हम बात करते हैं तो, तो इनका ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से होता है ये, तो इसके लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो है ये प्रोविजंस दिए गए हैं। तो अब देखिए जो है जो, जो यहाँ पे जो state legislature के अंदर में जो भी क्रिएट किया जाता है असेंबली, जो भी legislative assembly या काउंसिल्स होते हैं, तो उनके बीच में जो कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं होती है कि जैसे कोई एक स्टेट का जो स्ट्रेंथ है वो पर्टिकुलरली उस स्टेट के लिए जितना भी है तो दू-, किसी दूसरे स्टेट के लिए सेम उतना होगा, तो ये चीज़ नहीं है ऐसा। मतलब कि कोई भी यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मिटी जो है ये नहीं दिया गया है कि कोई भी स्टेट का जो लेजिस्लेचर अगर क्रिएट किया जाना है, उसका ऑर्गेनाइजेशन किया जाना है, तो वो जो है उसके सिमिलर होना चाहिए। तो मोस्टली देखिए जितने भी हैं तो ये डिपेंड करता है पॉपुलेशन के ऊपर में, या फिर जो है वहाँ के जो और भी जो लेजिस्लेचर जो भी जो भी एम एल एज रहते हैं, या फिर जो और भी जो पार्टी के लोग रहते हैं, तो उनका क्या आपस में निर्णय बनता है कि कितना हाउस होने चाहिए यहाँ पे, तो उनके ऊपर निर्णय के ऊपर रहती है। तो जितने भी देखिए स्टेट्स हैं मोस्टली, तो वहाँ पे यूजर्स है एक हाउस तो रहते ही है, जबकि legislative assembly होती है, यानी कि विधानसभा जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। तो इस तरीके से जितने भी स्टेट्स होते हैं तो वो यूनिकैमरल तो होते ही हैं, यानी कि उनके पास एक हाउस तो होता ही है, लेकिन मात्र अभी केवल जो है ऐसे छः स्टेट्स हैं जो कि बाई कैमरल सिस्टम के नेचर के हैं, यानी कि वहाँ पे दो हाउस जो है एग्जिस्ट करती है। तो वो कौन कौन सा है, यदि हम एग्जांपल की बात करें इसका, तो अभी 2020 का कंडीशन की हम बात करते हैं एट प्रेजेंट, तो मात्र छः ऐसे इंडियन स्टेट्स है जहाँ पे बाई कैमरल legislature है। तो वो कौन कौन से स्टेट के अंदर में है, तो ये आप लोग लिस्ट याद रखना। तो पहला हो गया आंध्र प्रदेश, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है बिहार है, चौथा है महाराष्ट्र है, और पांचवा कर्नाटक है, और छठा तेलंगाना है। अब देखिए जम्मू कश्मीर भी ये जो है एक, एक जैसे आपका बाई कैमरल legislature वहाँ भी एग्जिस्ट हुआ करता था, but now it is a union territory, तो वो जो है अब स्टेट के अंदर में नहीं आएगा आपका। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो स्टेट्स में अंदर में बाई कैमरल legislature सिस्टम जो होते हैं वहाँ पे, तो उसमें जो है ये legislature के अंदर में, state legislature के अंदर में ये सारे चीज़ आ जाएंगे, गवर्नर, LEGISLATIVE COUNCIL और एक LEGISLATIVE ASSEMBLY। तो LEGISLATIVE ASSEMBLY तो ये जो है आपका ये यूनिकैमरल में, यानी कि यूनिकैमरल जो होते हैं तो वहाँ पे LEGISLATIVE ASSEMBLY और गवर्नर तो होती हैं, लेकिन जो बाई कैमरल होते हैं तो उनके उनके अंदर में state legislature के अंदर में गवर्नर, LEGISLATIVE COUNCIL और LEGISLATIVE ASSEMBLY ये सारे चीज़ होंगे यहाँ पे। अब देखिए मान लीजिए कोई स्टेट को LEGISLATIVE ASSEMBLY जैसे होती है वहाँ पे, लेकिन उसको अगर LEGISLATIVE COUNCIL क्रिएट करनी होती है, यानी कि विधान परिषद क्रिएट करनी होती है, तो या फिर उसको एबोल्यूशन भी करना होगा, तो उसके लिए जो है वो अपना पार्लियामेंट को भेज सकता है निर्णय अपना कि जैसे हम अपना यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए जो है वो अपने से क्रिएट नहीं कर सकता है, उसको पहले पार्लियामेंट से जो है वहाँ पे पास कराना होगा वो कानून को, उसके बाद जो है क्रिएट किया जा सकता है या फिर नहीं किया जा सकता है। अब जैसे मान लीजिए एबोल्यूशन का करना होगा या फिर क्रिएट करना होगा LEGISLATIVE COUNCIL का स्टेट्स के अंदर में, तो इसके लिए जो है पार्लियामेंट के पास ये अधिकार होती है या फिर पावर होगी उसके पास जो है वो करे कि ना करे। तो पार्लियामेंट के पास ये पूरी तरीके से होती है कि वो एबोलिश कर सकता है LEGISLATIVE COUNCIL को या फिर वो क्रिएट कर सकती है। अगर LEGISLATIVE ASSEMBLY जो कि उस कंसर्न स्टेट का अगर उसने जो है रेजोल्यूशन को पास किया होगा वहाँ पे, अब इसके लिए देखिए एक स्पेसिफिक रेजोल्यूशन भी होना चाहिए जो कि असेंबली के अंदर में जो है, जो स्टेट की जो असेंबली होती है तो वहाँ से स्पेशल मेजोरिटी के साथ ये प्रोविजंस पास होना चाहिए। अगर उस स्टेट चाहता है कि हमें LEGISLATIVE COUNCIL क्रिएट करना है तो उसके लिए उनको स्पेशल मेजोरिटी के साथ पास करना होगा। अगर एबॉलिश करना होगा तो उसके लिए भी जो स्पेशल मेजोरिटी से पास करना होगा। फिर उसके बाद पार्लियामेंट के अंदर में आएगा। अब ये पार्लियामेंट के अंदर में रहेगा, उस उनके पार्लियामेंट के पास रहती है अधिकार कि वो जो है उनके जो भी उन्होंने पास किया हुआ है तो उसको बना के रखे, मतलब जो उनके अकॉर्डिंग चले या ना चले, ये पार्लियामेंट के ऊपर रहती है।
अब आइए हम लोग यहाँ पे जो है LEGISLATIVE ASSEMBLY के बारे में और LEGISLATIVE COUNCIL के बारे में एक एक करके स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे LEGISLATIVE ASSEMBLY के बारे में देखते हैं। तो देखिए LEGISLATIVE ASSEMBLY को हिंदी में बोलते हैं हम लोग विधानसभा बोलते हैं इसको हम लोग। और इसके लिए देखिए जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं तो वो डायरेक्ट इलेक्शंस के थ्रू जाते हैं, यानी कि जो भी एम एल एस बनते हैं, मेंबर ऑफ LEGISLATIVE ASSEMBLY के जो मेंबर्स होते हैं, तो वो जो है पीपुल के द्वारा, लोगों के द्वारा ही चुना गए हुए प्रतिनिधि होते हैं एक तरीके से। तो आप देखते होंगे कि जब भी विधानसभा का इलेक्शंस होती है तो उसमें जो है जो वहाँ के लोग होते हैं किसी भी कंसर्न स्टेट का, तो वो सारे जो है पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्शन में और अपनी चुनी हुई सरकार को भेजते हैं LEGISLATIVE ASSEMBLY के अंदर में। तो इसमें देखिए जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स रहेंगे तो वो डायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है पीपल के द्वारा। और यहाँ पे जैसे यूनिवर्सल एडल्ट फ्रांचाइज का जो कॉन्सेप्ट है ये चलती है यहाँ पे, यानी कि जो एटीन ईयर से ज़्यादा का होगा उसके पास अधिकार होती है राइट टू वोट का। अब यहाँ पे देखिए जो LEGISLATIVE ASSEMBLY है तो इसकी भी स्ट्रेंथ फिक्स की गई है। ऐसा नहीं है कि कोई भी स्टेट जो है तो वो अपना मर्जी से जितना चाहे उतना मेंबर को भेज सकता है। तो इसके भी मैक्सिमम मिनिमम स्ट्रेंथ रखी गई है। जिस तरीके से आपने देखा होगा कि लोकसभा के अंदर में जो है जो स्ट्रेंथ और फिक्स्ड रखी गई है, तो उसी तरीके से जो है LEGISLATIVE ASSEMBLY जो रहती है तो यहाँ पे किसी भी एक स्टेट के लिए वहाँ पे मैक्सिमम लिमिट भी रखी गई है कि कितनी होनी चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये दिया हुआ है कि जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ होना चाहिए किसी भी स्टेट के लिए, तो ये फिक्स किया गया है कि 500 होनी चाहिए, मतलब 500 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये मैक्सिमम रखा गया है, इससे कम कितना भी हो वो चलेगा। लेकिन मिनिमम स्ट्रेंथ भी रखी गई है कि 60 से कम तो नहीं होना चाहिए। तो ये दो प्रोविजंस दिए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में, यानी कि इन्होंने जो है मैक्सिमम और मिनिमम लिमिट इन्होंने रख दिया है, बीच में कितना भी हो, कितना भी हो सकता है, तो ये पॉपुलेशन के बेसिस पे डिसाइड किया जाता है कि वहाँ पे कितना होना चाहिए। अब देखिए जैसे LEGISLATIVE ASSEMBLY के अंदर मिनिमम और मैक्सिमम स्ट्रेंथ रखी गई है, तो देखिए मैक्सिमम स्ट्रेंथ 500 रखी गई है, तो इसके पार तो कोई भी स्टेट के अंदर में जो है स्ट्रेंथ इससे ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन मिनिमम जैसे 60 रखी गई है, लेकिन फिर भी जो है मैक्सिमम जो सीट्स जैसे 500 मिनिमम सिक्स है, मिनिमम 60 है इसकी, तो कुछ ऐसे स्टेट्स है जहाँ की मिनिमम 60 जैसे होना चाहिए लेकिन इससे भी कम है। तो वो कौन-कौन सा स्टेट है तो आपको इनको याद रखना है। जैसे LEGISLATIVE ASSEMBLY जैसे सिक्किम का है, मिजोरम का है, गोवा का है और पुडुचेरी का है, तो इनकी जो स्ट्रेंथ है LEGISLATIVE ASSEMBLY का तो वो मिनिमम जो 60 है रखी गई है, तो इनसे भी कम है इनका। जैसे सिक्किम की बात करें तो यहाँ पे देखिए केवल 32 है, मिजोरम, गोवा और साथ में जो पुडुचेरी है इसकी बात करते हैं तो यहाँ पे 40 40 यहाँ पे सारे जो है मेंबर्स मतलब कि जो एमएलए चुने जाते हैं इसके लिए, तो ये मिनिमम स्ट्रेंथ से भी कम रखी गई है। तो ये केसेस जो है एक्सेप्शनल केसेस है, ये आपको याद रखना है। इनसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं कि कौन-कौन से ऐसे LEGISLATIVE ASSEMBLY है कि जो मिनिमम स्ट्रेंथ जो रखी गई तो उनसे भी कम है। तो आपका आंसर क्या होगा कि सिक्किम, मिजोरम, गोवा और पुडुचेरी।
अब यहाँ पे देखिए जो LEGISLATIVE ASSEMBLY होती है तो इनका जो कार्यकाल कितने का होता है, यानी कि इनका ड्यूरेशन कितने का होता है, तो ये भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में जो है बताई गई है। तो जिस तरीके से लोकसभा आप जानते हैं कि जैसे जो लोकसभा होती है तो वहाँ पे जो इलेक्शंस होते हैं टाइम टू टाइम पे, यानी कि हर एक पाँच साल के बाद होती है, तो LEGISLATIVE ASSEMBLY भी सिमिलर तरीके से जो है यहाँ पे भी इलेक्शंस होते रहते हैं। यानी कि जिस तरीके से लोकसभा एक कंटिन्यूइंग चैम्बर नहीं होती है, वो जो है बीच में भंग किया जा सकता है, डिजोल्यूशन किया जा सकता है आफ्टर फाइव ईयर या फिर बीच में भी, तो उस तरीके से जो स्टेट का जो LEGISLATIVE ASSEMBLY होता है तो ये भी जो है एक तरीके से कंटिन्यूइंग चैम्बर नहीं होती है, ये भी जो है बीच में डिजोल्यूशन किया जा सकता है इसको, और या तो पाँच साल कंप्लीट हो गया तो उसके बाद इलेक्शंस होती है। तो नॉर्मल जो टेन्योर है LEGISLATIVE ASSEMBLY का तो वो पाँच ईयर का रखा गया हुआ है कि जिस दिन से पहला मीटिंग होती है आफ्टर जनरल इलेक्शंस का, तो जनरल इलेक्शन मान लीजिए अभी हुआ और जिस दिन से मीटिंग हुई सभी मेंबर आए वहाँ पे, तो उसके बाद से पाँच साल तक का जो है कार्यकाल रहता है, मतलब कि जो LEGISLATIVE ASSEMBLY का ड्यूरेशन रहेगा। बीच में अगर सरकार चली जाती है, मेजोरिटी नहीं रहता, तो बीच में भी भंग किया जा सकता है इसको। फिर उसके बाद दूसरा देखिए LEGISLATIVE COUNCIL है, तो LEGISLATIVE COUNCIL को हिंदी में बोला जाता है विधान परिषद बोलते हैं हम लोग। तो जिस तरीके से देखिए जो राज्यसभा एक कंटिन्यूइंग चैम्बर होता है, इसको कभी भी डिजोल्यूशन नहीं किया नहीं किया जा सकता है, तो उसी तरीके से जो LEGISLATIVE COUNCIL होती है तो वो भी जो है एक तरीके से ये भी परमानेंट यानी कि कंटिन्यूइंग चैम्बर होती है। और जैसे राज्यसभा को डिजोल्यूशन नहीं किया जा सकता, उसी तरीके से LEGISLATIVE COUNCIL को भी डिजोल्यूशन नहीं किया जा सकता है। लेकिन इसके अंदर के जो मेंबर्स होते हैं, जो मेंबर यहाँ पे चुने जाते हैं, तो वो जो है रिटायर करते हैं यहाँ पे, यानी कि जो वन थर्ड जो मेंबर्स होते हैं इसके, तो वो जो है आफ्टर एवरी सेकेंड ईयर के जो एक्सपिरेशन के टर्म्स में जो है वो रिटायर होते रहते हैं। तो इस तरीके से जो मेंबर रहते हैं इसके बनते हैं LEGISLATIVE COUNCIL के, तो वो जो है सिक्स ईयर्स तक बने हुए रहते हैं, जिस तरीके से राज्यसभा का होती है। तो ये दोनों चीज़ आपको सिमिलरिटी बस देखते चलना है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए जो मेंबर्स होते हैं LEGISLATIVE COUNCIL के, तो ये जो है इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं। ये इनडायरेक्टली कहने का मतलब है कि इसमें जो पीपल होते हैं, जैसे हम लोग इलेक्शन पे जाते, इलेक्शन बूथ पे जाते हैं, हम लोग वहाँ पे वोट करते हैं, अपने मेजोरिटी अपने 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 चुनिंदा हुआ सरकार को वोट देते हैं हम लोग, या फिर अपना मर्जी से जो भी हमारा पसंद का रहता है तो उनको उम्मीदवार रहता है उनको वोट देते हैं हम लोग। तो इसमें जो मेंबर चुने जाते हैं जो LEGISLATIVE COUNCIL के होते हैं, तो ये जो है इनके लिए कोई इलेक्शंस नहीं होती है, ये जो है इनडायरेक्टली इलेक्टेड किए जाते हैं। तो ये देखिए इनका इलेक्शन जो होती है, मतलब कि जो इनडायरेक्ट जब इलेक्ट होते हैं तो ये गवर्नर के द्वारा की जाती है। तो इसमें भी जो है मैक्सिमम स्ट्रेंथ रखी गई है और मिनिमम स्ट्रेंथ भी रखी गई है कि कितना होना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी भी कंसर्न स्टेट में वहाँ पे LEGISLATIVE COUNCIL है तो उसकी जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए, तो ये रखा गया हुआ है one third of total strength of the LEGISLATIVE ASSEMBLY का जो भी स्ट्रेंथ है। मान लीजिए कि अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो वहाँ पे मान लीजिए कि अगर चार सौ विधानसभा की सीट है उसमें LEGISLATIVE ASSEMBLY का, तो उसका वन थर्ड आप निकाल लीजिए, तो वन थर्ड जितना भी होगा तो उतना ही जो है मतलब टोटल स्ट्रेंथ होगा उसका LEGISLATIVE COUNCIL का, उतना ही मेंबर उसमें से चुने जा सकते हैं। और मिनिमम जो स्ट्रेंथ इसकी रखी गई है तो वो फोर्टी रखी गई है इसकी, तो मिनिमम फोर्टी है और मैक्सिमम कितना होना चाहिए तो one third of total strength of legislative assembly का जो भी कंसर्न स्टेट में बनाई गई है LEGISLATIVE COUNCIL। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना इसका। अब इसमें देखिए जो मेंबर एक बार रिटायर हो जाते हैं जो LEGISLATIVE COUNCIL के, तो वो जो है फिर से री इलेक्ट किए जा सकते हैं और उनको फिर से रीनॉमिनेशन भी किया जा सकता है एनी नंबर ऑफ टाइम। इसके कितना बार ये बन सकते हैं तो इसके कोई भी जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन नहीं की गई है, वो एनी नंबर ऑफ टाइम्स के लिए फिर से रीनॉमिनेट हो सकते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि जैसे state legislature के अंदर में जैसे कोई मेंबर्स बनते हैं उसके, या फिर जो रिप्रेजेंट वहाँ पे जाते हैं इलेक्ट होते हैं या फिर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो उनके लिए उनके क्या क्या क्वालिफिकेशंस या फिर जो और क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो इनके बारे में हम लोग देखेंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने ये सारा प्रोविजंस दिया हुआ है, क्वालिफिकेशंस दिए हुए हैं उनके लिए। जैसे कोई पर्सन जो है वो अगर मेंबर बनना चाहते हैं state legislature का, वो हिस्सा बनना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशंस या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो सबसे पहला आपका यहाँ पे है कि he must be citizen of India. तो सिटीजन ऑफ इंडिया, तो ये तो सबसे पहला एसेंशियल कंडीशन, मतलब एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन है, तो ये तो आपने सभी में देखा होगा, वो चाहे प्रेसिडेंट का हो या फिर प्राइम मिनिस्टर का हो या फिर जो एमपी या फिर जो और भी रहते हैं उन सभी के लिए तो ये तो है ही। फिर दूसरा दिया हुआ है कि he must not hold any office of profit under the government of India. तो ये टर्म आपने बार बार सुना होगा ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का। तो इसका कहने का मतलब है कि, कि जैसे कोई भी सरकारी जैसे ऑफिसर्स होते हैं, कोई ऑलरेडी कर कोई अगर है वो, तो उनको जो है अगर बनना है, जैसे state legislature का हिस्सा बनना है, तो उनको जो है पहले अपना जो भी पद उन्होंने हायर किया हुआ तो उससे उनको रेजिग्नेशन देना होगा, उसके बाद ही वो बन सकते हैं, अदरवाइज ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के अंदर में आ जाएगा। फिर उसके बाद अगला देखिए दिया हुआ इसमें कि he must not be less than thirty years of age in the case of legislative council and not less than 25 years of age in the case of legislative council, legislative assembly। तो इस बात पे आप लोग ध्यान रखना। यहाँ पे देखिए LEGISLATIVE COUNCIL की बात कही जा रही है, यानी कि जो विधान परिषद है, तो उसके लिए रखा गया यहाँ पे less than, not less than thirty years, यानी कि इक्वल टू थर्टी है, अभी उससे ज़्यादा है तो चलेगा यहाँ पे, लेकिन तीस साल से कम नहीं होना चाहिए LEGISLATIVE COUNCIL के लिए। और वहीं LEGISLATIVE ASSEMBLY की बात करते हैं, यानी कि जो विधानसभा होती है, तो उसके लिए जो है पच्चीस साल से कम का नहीं होना चाहिए, यानी पच्चीस इक्वल टू है तो चलेगा, अगर उससे भी ज़्यादा है तो भी चलेगा। तो ये दो पॉइंट आप लोग याद रखना, पच्चीस साल है LEGISLATIVE ASSEMBLY के लिए और तीस साल है LEGISLATIVE COUNCIL के लिए। तो जिस तरीके से राज्यसभा के अंदर में भी आपने देखा था कि वहाँ भी जो थर्टी ईयर्स रखी गई है, और जो लोकसभा है तो उसके लिए जो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स रखी गई है, तो सिमिलरली यहाँ पे भी है जो वही प्रोविजंस आपके दिए गए हैं। और उसके बाद और भी देखिए अगला क्वालिफिकेशन इसमें आपको दिया हुआ है कि he must possess other qualification prescribe by the parliament, यानी कि पार्लियामेंट के द्वारा जो भी प्रेस्क्राइब क्वालिफिकेशंस रखे गए हैं तो वो सारे के सारे जो है ये पोजेस करना चाहिए उनको।
अब देखिए जब भी state legislature का जैसे legislative assembly के इलेक्शंस होती है तो जिस तरीके से आप देखते हैं पार्लियामेंट के अंदर में जैसे इलेक्शंस होती है लोकसभा का, तो उसके लिए जो भी मिनिस्टर्स या एमएलएज होते हैं तो वो जब पार्लियामेंट में जाते हैं तो वहाँ पे मिनिस्टर्स का एक कैबिनेट होता है अपना, और उसमें जो भी एक प्राइम मिनिस्टर बनता है और बाकी सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं। तो उसी तरीके से जब भी state legislature की बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, यानी कि विधानसभा का जब भी इलेक्शंस होता है तो उसमें जो भी एमएलएज होते हैं तो वो जब जाते हैं तो अपना वहाँ भी जो है एक अपने चीफ मिनिस्टर को चुनते हैं, जो कि ये उन्हीं जो एक मेंबर्स होते हैं, यानी कि जो एमएलएस होते हैं उन्हीं में से किसी एक को चुना जाता है, और बाकी सारे जो है इनके भी कुछ अपने मिनिस्टर्स होते हैं जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं साथ में। तो इनके बारे में हम लोग यहाँ पे सिर्फ चीफ मिनिस्टर के बारे में देखेंगे, बाकी और को देख आपको जानने को उतना ज़रूरत नहीं है इसमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिए चीफ मिनिस्टर जो होते हैं तो ये हेड होते हैं गवर्नमेंट का, किसी भी पर्टिकुलर स्टेट का। अब जैसे 28 स्टेट्स इंडिया के अंदर में, तो हर एक स्टेट का जो है एक अपना मुखिया यानी कि जो चीफ मिनिस्टर होता है वहाँ पे। तो देखिए जो स्टेट्स होते हैं तो 28 स्टेट्स में तो ये टोटल तो है ही, लेकिन कुछ ऐसे यूनियन टेरिटरीज भी है कि जहाँ पे जो है वहाँ पे भी चीफ मिनिस्टर चुने जाते हैं। तो करेंटली अभी सिचुएशंस की हम बात करते हैं तो जो दिल्ली और पुडुचेरी है, तो करंटली ये दो स्टेट्स के मात्र अभी ऐसे हैं कि जिसके पास एक सर्विंग चीफ मिनिस्टर्स हैं। तो सर्विंग चीफ मिनिस्टर कहने का मतलब यहाँ पे है कि अभी एक्टिंग कर रहे हैं, मतलब कि एक्ट चीफ मिनिस्टर वहाँ पे भी है पोस्ट उसके। और देखिए जम्मू कश्मीर को भी सेंस जैसे यहाँ पे भी बोला गया है कि जैसे इलेक्शंस होंगे यहाँ पे और विधानसभा होगा जिस तरीके से दिल्ली में और जो पुडुचेरी में होती है, लेकिन जम्मू कश्मीर भी कोई सर्विंग चीफ मिनिस्टर नहीं है। तो ये चीज़ क्वेश्चन में जब पूछा जाएगा आपसे तो वहाँ पे जो है आप लोग को ध्यान से देखना होगा किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हालांकि विधानसभा जो है दिल्ली जैसे पुडुचेरी में है तो जम्मू कश्मीर में भी बनाया जाएगा वहाँ पे भी, लेकिन वहाँ पे कोई सर्विंग चीफ मिनिस्टर अभी नहीं है, अभी केवल दिल्ली और पुडुचेरी में है। और उसके साथ में देखिए जो चीफ मिनिस्टर्स होते हैं तो ये जो है एक रियल एग्जीक्यूटिव होते हैं। जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर होते हैं यूनियन का एक रियल एग्जीक्यूटिव, यानी कि जितने भी पावर होते हैं वो एक्सरसाइज किए जाते हैं, वो जो है तो सारे के सारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा की जाती है। और साथ में जो प्रेसिडेंट होते हैं तो वो केवल एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होते हैं, यानी कि वो बस केवल उनके नाम से सारे चीज़ जो है एक्सरसाइज किए जाते हैं, लेकिन रियली में जो एक्चुअली में जो पावर का जितने भी यूजेस करने के जो होती है तो रियल जो भी पावर होते हैं तो वो सारे के सारे प्राइम मिनिस्टर के अंदर में भेस्ट करते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे सेम सिचुएशन आता है चीफ मिनिस्टर के लिए कि जैसे गवर्नर जो होते हैं तो वो केवल स्टेट्स के वो भले ही हेड होते हैं, लेकिन जो डिफैक्टो जो हेड होते हैं एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के जितने भी पावर्स जितने भी होते हैं तो वो सारे के सारे चीफ मिनिस्टर के द्वारा होती है, यानी कि चीफ मिनिस्टर के हाथ में होती है। ये जो कहेंगे तो वही जो है गवर्नर के बहने यानी कि चीफ मिनिस्टर के ही डिसीजन पे ही जो है गवर्नर को एक्ट करना पड़ता है। यानी कि अगर किसी को अपॉइंटमेंट करना होगा कैबिनेट का स्टेट के अंदर में, या फिर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, या फिर और भी जैसे कुछ काम होते हैं, तो वो सारे चीफ मिनिस्टर के एडवाइस से ही सारा कुछ चलता है। जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर का चलता है यूनियन के लिए प्रेसिडेंट के द्वारा वो जैसे और भी मिनिस्टर्स का वो अपॉइंटमेंट कराते हैं, तो उसी तरीके से चीफ मिनिस्टर भी का भी फंक्शंस होती है। तो इस तरीके से जो चीफ मिनिस्टर्स होते हैं तो ये जो है ये डिफैक्टो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के ये सारे हेड होते हैं, और गवर्नर जो होते हैं तो ये स्टेट्स के केवल ये हेड होते हैं। अब यहाँ पे देखिए जो चीफ मिनिस्टर का जो ओथ सेरेमनी जो होती है इनकी, तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में ये भी मेंशन किया गया हुआ है। तो चीफ मिनिस्टर का देखिए ये अपॉइंटमेंट होती है वो गवर्नर के द्वारा होती है, यानी कि गवर्नर जो है इनको अपॉइंट करते हैं चीफ मिनिस्टर के पोस्ट पे। लेकिन जो इनका स्वेरिंग जो होती है यहाँ पे, तो ये सेम पर्सन के द्वारा, यानी कि जो गवर्नर होते हैं तो उन्हीं के द्वारा ही की जाती है। अब यहाँ पे देखिए जो भी कंसर्न स्टेट के जो गवर्नर्स होते हैं, जो भी स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स, जो भी स्टेट के पर्टिकुलर स्टेट के वो बनते हैं, तो वहीं के जो गवर्नर होते हैं तो उनको ओथ भी दिलाते हैं और उन और अपॉइंटमेंट भी करते हैं। तो ये पॉइंट आप लोग याद रखना है इसको। और इसमें जो है कोई भी चीफ जस्टिस या फिर जो और भी कोई जजेस होते हैं तो उनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है ओथ के लिए। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना है इसका। तो ओथ कौन दिलाता है चीफ मिनिस्टर को, तो वो गवर्नर ही दिलाते हैं इनको। और अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, तो गवर्नर ही करते हैं, जो भी कंसर्न स्टेट के चीफ मिनिस्टर बनते हैं वहीं के गवर्नर होंगे वो। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे SSC JE और CHSL के। तो क्वेश्चन देखिए आपका पहला इसमें कि which state has the lowest number of seats in the legislative assembly. तो legislative assembly के अंदर में जो है कौन सा स्टेट का सबसे लोवेस्ट नंबर ऑफ सीट्स है वहाँ पे। तो इसमें देखिए ऑप्शन दिया हुआ है सिक्किम, मणि सिक्किम, मिजोरम, मणिपुर, गोवा दिया हुआ है। तो लिस्ट में आपने देखा था कि जो स्ट्रेंथ जो होती है, यानी कि जो स्ट्रेंथ जो होना चाहिए तो उसमें से 60 होना चाहिए मिनिमम। लेकिन लिस्ट में आपने देखा था वहाँ पे जो मैंने आपको बताया था अभी कि जैसे सिक्किम का और मिजोरम का और साथ में जो गोवा है और पुडुचेरी है, तो इनकी जो स्ट्रेंथ है तो वो मिनिमम से भी कम है। जैसे सिक्किम की बात करें तो इसकी केवल यहाँ पे 32 सीट है, और वहीं पे जैसे मिजोरम का, उसके बाद गोवा का और पुडुचेरी का हो गया, तो यहाँ पे जो है फोर्टी फोर्टी सीट्स है। तो इस तरीके से इसमें देखिए आपका भले ही दिया हुआ है मिजोरम, गोवा दिया हुआ है, लेकिन जो मिनिमम है सबसे लोएस्ट जो है तो वो सिक्किम में, जो कि यहाँ पे मात्र 32 है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए इसका हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि what is the minimum age for becoming a member of the state legislative council. अब यहाँ पे LEGISLATIVE COUNCIL आपका दिया हुआ है, तो इसके मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज क्या होना चाहिए। तो LEGISLATIVE COUNCIL के लिए मिनिमम एज जो है तो वो 30 ईयर्स रखी गई है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए LEGISLATIVE ASSEMBLY COUNCIL की जगह पर अगर असेंबली आपका रहता तो उसके लिए 25 ईयर्स आपका हो जाता। तो दोनों चीज़ आप लोग ध्यान देना यहाँ पे कि पूछा क्या गया हुआ है आपसे।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि in which of the following states legislatures consist of the two houses. तो कौन सा STATE LEGISLATURE के अंदर में जो है दो हाउसेस एग्जिस्ट करती है? तो ऑप्शन में आपका देखिए दिया हुआ है, इसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना दिया हुआ है, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक दिया हुआ है, बिहार एंड महाराष्ट्र दिया हुआ है, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो इसमें देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है आपका आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। तो इन दोनों स्टेट में जो है दो हाउसेस हैं, LEGISLATIVE ASSEMBLY और LEGISLATIVE COUNCIL भी। उसी तरीके से उत्तर प्रदेश और कर्नाटक में भी है, बिहार और महाराष्ट्र में भी है। तो इस तरीके से ऑल ऑफ द अबव जो है आपका ये राइट आंसर आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए क्वेश्चन कि LEGISLATIVE COUNCIL is created और एबॉलिश्ड बाय दी। तो जो LEGISLATIVE COUNCIL जो होती है तो ये क्रिएट या फिर एबॉलिश किया जा सकता है किसके द्वारा? तो इसमें ऑप्शन में दिया आपका LEGISLATIVE ASSEMBLY, parliament on the resolution of the STATE LEGISLATURE, या प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर। तो देखिए जो LEGISLATIVE COUNCIL को क्रिएट करना है या फिर एबॉलिश करना है तो ये जो है पार्लियामेंट के द्वारा की जाती है, और इसके लिए जो है रेजोल्यूशन होता है STATE LEGISLATURE का, यानी कि वहाँ का जो STATE LEGISLATURE है तो वो जो है स्पेशल मेजोरिटी के साथ वो पास करना चाहिए अपना, और फिर बाद में पार्लियामेंट के ऊपर ये डिपेंड करता है कि वो उसको क्रिएट करना चाहती है, उसका एबॉलिश करना, जो भी डिसीजन रहता होगा वहाँ पे क्रिएट करने का तो वो क्रिएट करेगा कि नहीं करेगा, या एबॉलिश करने की बात होगी तो उसको एबॉलिश करे या ना करे तो पार्लियामेंट के ऊपर में रहती है। लेकिन उसके लिए पहले रेजोल्यूशन STATE LEGISLATURE से आती है कि वहाँ से वो स्पेशल मेजोरिटी के साथ उसको पास करे। फिर नेक्स्ट देखिए, the member of the the number of members of STATE LEGISLATIVE COUNCIL shall not exceed. तो जो मेंबर्स होते हैं STATE LEGISLATIVE COUNCIL का, तो उसके जो मेंबर्स होते हैं वो कितना एक्सीड नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए देखिए आपने देखा था वहाँ पे कि जितने मेंबर्स होते हैं LEGISLATIVE ASSEMBLY के अंदर में, तो उसके वन थर्ड जो होते हैं ये मैक्सिमम नंबर होते हैं, मतलब कि इतना मेंबर जो है चुने जा सकते हैं लेजिस्लेटिव, LEGISLATIVE COUNCIL के लिए। तो ये LEGISLATIVE COUNCIL का स्ट्रेंथ दिया हुआ है कि वन थर्ड होना चाहिए, one third of total member of LEGISLATIVE COUNCIL का। तो राइट आंसर ऑप्शन ए आपका हो जाएगा इसका। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और इसी तरीके से जो है आगे भी लेक्चर्स हम आपके लिए कंटिन्यू करते रहेंगे INDIAN POLITY का, जब तक कि आपका पूरा कम्प्लीटली फिनिश ना हो जाए। और जो है इसके बाद साथ साथ में हम Physics भी आपका कराते चलेंगे, वो भी जो है आपका आपको बहुत ही जल्द उसका ही Pdf हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। अभी कुछ जो है इशू के चलते वो नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब जो है आपका टाइम पे सारा कुछ मिलता रहेगा। और इसके बाद जो है हम आपका जो है क्वेश्चन सीरीज भी कराएँगे इसका, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो चलिए दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना अपने फ्रेंड्स के मुँह, ताकि हमें मोटिवेशंस मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।